श्रीनाथ जी गुरु जी को Alakh Aadesh, माँ भगवती को Alakh Aadesh, रांची वाले Bhairava बाबा को Alakh Aadesh, आप सभी को आदेश आदेश। मृत संजीवनी एक ऐसी विद्या है जिसके बारे में शास्त्रों में कहा गया है या लोग ऐसा मानते हैं कि वो मृत को जिंदा कर दे। ऐसी कथा भी है जो कि कलयुग की नहीं किसी और युग की है। मृत संजीवनी वस्तुतः उसको बोलते हैं जो मुर्दे में जान फूंक दे। जब हम किसी को मृत घोषित करते हैं तो वो सिर्फ प्राणवायु से मृत नहीं होता है। इंसान मृत होता है धर्म से भी, इंसान मृत होता है अर्थ से भी, इंसान मृत होता है काम से भी, और इंसान मृत होता है मोक्ष से भी। तो वो मंत्र जो इन चारों को जीवित कर दे जीवन में, उसी को कहते हैं मृत संजीवनी। ठीक है, एक बड़ा सुंदर गीत है, गिरना नहीं है गिर के संभलना ही जिंदगी, रुकने का नाम मौत है चलना ही जिंदगी। तो वो जो जीवन को चला दे वो मृत संजीवनी है। आप धर्म के मार्ग पर पूरे ध्वस्त हो चुके हैं, अधर्मी हो चुके हैं, तो ये मंत्र आपको फिर से जीवन में वापस लाएगा। आप अर्थ, माया, धन में पूरे तरीके से खत्म हो चुके हैं, मृत्युशैया पे हैं धर्म के मामले में, तो आपको ये धनाढ़ फिर से बना सकता है। काम मतलब कामना, जीवन में जीने की कामना, जीवन में कुछ करने की कामना, अगर वो भावना खत्म हो गई है तो ये मंत्र आपको वो फिर से भावना देगा। और अगर मोक्ष की प्राप्ति जीवन से चली गई है, ऐसा लगता है कि मुक्ति नहीं हो पाएगी, तो मृत संजीवनी वो मंत्र है जो आपको दिलाएगा। हाँ, एक चमत्कारी मंत्र भी है मृत संजीवनी, जो कि अत्यंत गोपनीय है और राजाओं को दिया जाता है। जो भी गुरु होंगे वो अगर राजा या राष्ट्र धर्म जब संकट में होता है तो मृत संजीवनी का प्रयोग करता है, और मृत संजीवनी का प्रयोग करने से उसके जीवन का उतना आयु अगले को लग जाता है। लेकिन एक मृत संजीवनी आम जनमानस के लिए भी है, जो कि Bhairava तंत्र में आता है, नरसिंह तंत्र में आता है। और इस मृत संजीवनी को सिद्ध करने से मृत रूपी पुरुष जीवन में चलने लगता है। तो कैसे करते हैं मृत संजीवनी sadhna? कैसे आपका धर्म, आपका अर्थ, आपका काम और आपका मोक्ष जो मृत पड़ा हुआ है वो चलने लगे? महादेव की sadhna है ये, ठीक है। महामृत्युंजय के बाद ये आठ अक्षरों वाला जो मृत संजीवनी है, ये महादेव का सबसे मजबूत मंत्र माना जाता है। घर में उपयोग होने वाला जो शिवलिंग है वो अगर क्रिस्टल का हो तो अति उत्तम, नहीं तो मैंने बताया है कि रुद्राक्ष को अगर योनि पे आप स्थापित करते हैं तो वो काल अग्नि रुद्र शिव का रूप हो जाता है। उसको आप घर में स्थापित कर सकते हैं। उसको स्थापित करने के बाद जो मंत्र मैं बताऊंगा उसका सवा लाख जाप करना है। सवा लाख को जाप करने के बाद उसका दशांश हवन करना है। ऐसा करने से ये मंत्र सिद्ध हो जाता है। सबसे पहले अगर आपके पास पहले से शिवलिंग है तो उस शिवलिंग को शुद्ध कर ले। शुद्ध कैसे होगा? वो पंचगव्य से होगा, लेकिन पंचगव्य एक साथ मिला करके नहीं, बल्कि अलग अलग आप उससे शिवलिंग को धोएंगे और उसके बाद गंगा जल से धो करके उस शिवलिंग को शुद्ध करेंगे। शुद्ध करने के बाद जो पंच पूजा होती है वो करेंगे, धूप दीप नैवेद्य। महादेव को इत्र बहुत प्रिय है तो महादेव को इत्र चढ़ाएंगे, ठीक है, अगरू चढ़ाएंगे। अगरू से तो खैर स्नान भी करवाया जाता है। इतना करने के बाद पुष्प दे करके धूप दीप देंगे। ऐसा रोज करेंगे। ये शुरू कब करेंगे? तो ये हम करेंगे कृष्ण पक्ष की किसी भी एक सोमवार से शुरू करेंगे। और सवा लाख का इसमें आपको संकल्प करना है और एक दिन भी अगर आपने छोड़ा तो फिर से पुनः सवा लाख आपको अगले कृष्ण पक्ष के किसी सोमवारी से शुरू करना होगा। उसी कृष्ण पक्ष में फिर आप इसको शुरू नहीं कर सकते, ठीक है। इसको करने के बाद जब आप सवा लाख जाप कर लेते हैं तो आपको शिवलिंग को थोड़ा एक बार हिलाना होता है। इस बीच में शिवलिंग हिलना नहीं चाहिए जब तक आपका जाप चल रहा है। अगर आप रुद्राक्ष का शिवलिंग स्थापित करता है जैसा करते हैं जैसा मैंने विधान पहले बताया है, तो फिर उसको सिर्फ पंचगव्य दिखाया जाता है, उसके ऊपर पंचगव्य नहीं डाला जाता है। सिर्फ अल्प गंगा जल से आप उसका स्नान करा सकते हैं। उसके बाद उसका भी पंच पूजा करके उसके सामने सवा लाख जप होगा और जप होने के बाद एक बार उसको हिलाया जाता है, ठीक है। मंत्र क्या है, ध्यान से सुनिएगा। आठ अक्षर का मंत्र है। मंत्र है ओम हम सह हुम हुम सह ह सहो। फिर से सुनिए, ओम हम सह हुम हुम सह ह सहो। एक आखिरी बार सुनिए, ओम हम सह हुम हुम सह ह सहो, ठीक है।
इस मंत्र का सवा लाख जाप करना है। ये तो मैंने बहुत धीरे बोला, लेकिन एक चीज ध्यान रखिएगा कि इस मंत्र को अगर आप तेजी से करेंगे तो तय है कि आपका जो उच्चारण है इस मंत्र का गलत हो जाएगा, और एक भी उच्चारण गलत हुआ तो पूरी sadhna खंडित हो जाएगी। तो धीरे धीरे आप इसको छह महीने का एक संकल्प लेंगे और उसके बाद करेंगे। एक बार जब sadhna पूरी हो, ठीक है, तो फिर बेलपत्र तीन वाला, पांच वाला नहीं, तीन वाला बेलपत्र, ठीक, उसमें लौंग और गूगल का मिश्रण करके उसमें घी मिला देना है और उसके बाद इसका दशांश हवन करना है। इसका दशांश हवन एक बार में नहीं होता, सात बार में होता है। तो सात भाग में आप बांट ले अपने दशांश हवन को और उसके बाद करें। एक बार आप ये कर लेते हैं तो रोज इसका फिर आपको एक माला करना है। एक माला करने से आपको अपने धन, अपने आध्यात्म, अपनी कामनाओं के लिए और मृत्यु के बाद मोक्ष के लिए कोई चिंता नहीं करना होगा। मतलब आपको इसके अलावा कोई sadhna नहीं करना। अगर आप ये sadhna कर लेते हैं, इसके बाद आपको किसी भी sadhna की आवश्यकता नहीं। देखो, महादेव का जो तंत्र है ना, वो सबसे उच्च कोटि का है, क्योंकि दुनिया को तंत्र ही महादेव ने दिया। चाहे वो भगवती पार्वती से बात कर रहे हो या Bhairava जी Bhairavi से बात कर रहे हो, ये दो ही ऐसा वार्तालाप है इस अनंत कोटि ब्रह्मांड में जिसमें तंत्र का वर्णन हुआ है। अब जैसे महामृत्युंजय, तो महामृत्युंजय बहुत बड़ा बड़ा महामृत्युंजय आपने सुना होगा, लेकिन अल्प महामृत्युंजय है जो आप लोग जाप कर सकते हैं, जो कि जिसको जाप करने में खतरा नहीं है। जो पूर्ण महामृत्युंजय है उसमें ये लिखा हुआ है कि आप ब्राह्मणों के द्वारा शिवलिंग स्थापित करके ही उसका जाप कर सकते हैं। लेकिन आपको अगर महामृत्युंजय करना है तो क्या मंत्र रहेगा? ओम जुम सह वसट, बस यही चार अक्षर। इस मंत्र का सवा लाख जप करके आप दशांश हवन कर लो तो आपके लिए महामृत्युंजय सिद्ध है। उसके बाद आप सिर्फ इसका सात बार दिन भर में भी जाप करोगे ना तो भी <clears throat> आपको उतना ही लाभ होगा। तो मृत संजीवनी आज आप लोग समझ गए। मृत संजीवनी अगर आपको आर्थिक तंगी है, आपको मानसिक तंगी है, या फिर आपको आध्यात्मिक तंगी है, किसी भी तरीके के, के तंगी को दूर करने के लिए हम लोगों को महादेव ने मृत संजीवनी का मंत्र दिया है और इस मंत्र को हमको आपको सबको करना चाहिए। एक छोटा सा मृत महामृत्युंजय मंत्र भी आप लोगों को दे दिया, क्योंकि बहुत लोग बोलते हैं कि महामृत्युंजय का कौन सा जाप करें, अब उसके लिए एक अलग वीडियो बनाना पड़ता। आज के लिए इतना ही। अब थोड़ा मैं अपना प्रचार कर लूँ। जिनको पेड sadhna ग्रुप से जुड़ना है वो मेरे पेड व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ जाइए। नंबर है nine four three one one eight eight five eight five. इसमें दिशा बंधन, आसन बंधन और प्रातः विधि क्या होनी चाहिए, साधक को साधक की दिनचर्या क्या होनी चाहिए, ये सब विषयों को हम बताते हैं।
डायरेक्ट अपॉइंटमेंट लेने के लिए www.aghortantrarahashya.xyz पर आप चले जाइएगा, तो उसमें अपॉइंटमेंट सेक्शन है, उसमें जा कर के आप मुझसे डायरेक्ट अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। फ़ोन पे बात करने के लिए call me for app download कीजिए ऐप स्टोर और गूगल प्ले से, उसमें Rudranath at C M four search करिएगा तो मेरा प्रोफाइल मिलेगा, उस पर बात कर सकते हैं। महाकाल आप सभी की रक्षा करे, ऐसी मेरी कामना है। आप सभी को आदेश आदेश Alakh Aadesh!